बहुत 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 शुक्रिया मुझे मालूम नहीं है इतनी तारीफ के लायख में हूँ या नहीं लेकिन आजकल दौरी ऐसा है कि आप minimum journalism करके maximum appreciation ले सकते हैं क्योंकि देश में पत्रकारिता लगभग विलुप्त हो रही है तो जो बचे कुछ एक पत्रकार जो minimum journalism कर रहे हैं कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसे तोप दागना कहते हैं तोप नहीं दागी है सिर्फ minimum journalism जिसे कहा जाद है वो किया जा रहा है लेकिन maximum admiration मिल रहा हूँ अलग बात है कि दूसरी तरफ से उतनी गारियां भी सुनने को मिलती हैं लेकिन कम से कम इतने कि देश के नहीं उन में से एक हैं मैं बहुत कुछ हुई आए और फिलहाल जिस तरह के राजनेते को सामाजिक हाला देश में हैं यहां तर एक तरह की इताज़गी एक तरह का खुलापन एक तरह की आजादी एक तरह की गर्म जोशी भी मुझे मैसूस हो रहे है तो बहुत परशुक्रिया मैं उमीदे करते हूं कि जैसे आप लोग हैं वैसे बने रहे हैं पुराना हिंदुस्तान बचा के रखे नया बनेगा भारत वो जब बनेगा लेकिन फिलहाल पुराना भारत मुझे यहां मिल रहा है जितनी गर्ण जोशी आजादी और तबहां चीज़े इस हासिने मैं कोशिश करूंगी कि अगले कुछ मिनिटों में आपको दो तीन पहलू जो हैं पत्रकारिता की जैसे मैंने समझा है अपनी नजर से देखा है किताबों के जब जब यह नहीं बलकि जो जिस पत्रकारिता को मैंने जिया है उसकी समझ को इस्तमाल करते हुए मैं दो की महतकून बात की करिंट स्टेट अफ मीडिया इन तू थाउजन नाइन दोजार उन्निस की भारत में पत्रकारिता के स्थिति क्या है और टीसरा कोशिश करको मैं पता नहीं कि जो पत्रकारिता का भविश्य है फ्यूचर ऑफ जिनलिसम उसकी जो ट्रेंड हमें मिल रहे है क्योंकि फ्यूचर बदाना इसलिए बहुत जरूरी है कि यहां एक हजार से जादा मुझे बदाए गया है पत्रकारिता के चार्टर हैं वो यह सोच रहे हैं कि किस तरह की एत्रकारिता के दुनिया है क्या हमने पत्रकारिता का फॉर्म भरके यहां दाफला लेके गल्ती की आकल बंदी की हमारा आने वाला जीवन कैसे होगा तो मैं कोशिश करूंगी कि इन दो तीन चीजों पर थोड़ा सा प्रकाश डालूं जिससे कि थोड़ी समझ बने कि हम क्या करें पहली बात तो यह है कि objective of journalism देखिए मानफता का इतिहास है उसमें सबसे बड़ी जो दिखत थी मानफता के विकास में वो थी दो चीजें परिवहन और संचार यानि एक विक्ति को दूसरी एक जगा से दूसरी जगा कैसे पहुंचाया जाए और सूचना को एक जगा से दूसरी जगा कैसे पहुंचाया जाए हमने करीब करीब डिर सो साल लगाए इन दोनों को पार प सुचना सही धीरे धीरे हमने प्रिंटिंग प्रेस बनाया प्रिंटिंग प्रेस बनाके पत्रकारिता का उदे हुआ और पत्रकारिता जो है वो लोगतंत्र के विकास में लोगतंत्र को लोगतंत्र बने रहने के लिए बनाए रखने के लिए कितनी महत्पून एक टूल और एक institution बन गया शायद ये जो लोग democracy में यकीन रखते हैं जिस model को जिनों ने बनाया उन्हें भी इस बात का अंदाज़ा नहीं रहा होगा और इसलिए जब हम जब जब लोग तंत्र की बात करते हैं तब तब कि जो चीज हमारे सामने है और जो हमें दिखाया गया इन दोनों के बीच हो सकता है बिलकुल इतना फर्क हो कि बिलकुल सुभा और शाम जैसा काला और सफेद जैसा इसका मतलब कि इस सूचना के या संचार के लिए जो हमने इतनी महनत की करी सो साल अब उस सूचना को जो मानफ़ता के मैं कह रही हूँ विकास के लिए हमने इस्तमाल किया क्या मानफ़ता के विकार विनाश के लिए भी इसका इस्तमाल हो सकता है ये एक बड़ा सवाल है हमारे सामने कि क्या जिसको हमने अब तक तयार करने के लिए कि हम सूचना के बलब पर लोगों को सश्चक्ती करण करेंगें यह भी सूचना क्या चीज होती है अगर आपको कोई चीज पता भी लग गई तो उससे क्या फर्ख पड़ेगा फर्ख यह पड़ता है कि जब आपको सूचना होती है तो आप उस पर आधारित फیसले लेते हैं तो आपके जो फेसले होते हैं वो informed decision होते हैं जैसे मैं अपने बच्चे को किस स्कूल में पढ़ाऊँ मेरा किस स्पताल में इलाज होना चाहिए मुझे कौन सा कर्यार अपनाना चाहिए मुझे किस शहर में रहना चाहिए ये तमाम जो बड़े-बड़े फैसले आपकी जिंदगी के हैं वो सूचना पर आधारित होते हैं कि आप कितने इंफॉर्म्ड हैं उस सूचना के आधार पर अपनी जिंदगी के बड़े-बड़े फैसले आप करते हैं तो पत्रकारता और पत्रकारों का उदेशे मेरी नजर में जो 21 सदी में देखती हूँ वो ये कि पहले राजा बादशाह लोग हुआ करते थे तब भी सूचना हुआ करती थी आपको याद होगा नगाड़ा बज़ाया करता था ढोल बज़ा के राजा बादशा जो उन्हें कहना हुआ करता था कहलिया करते थे इसका मतलब जो सक्ता वर्ड था जो प्रभू वर्ड था उसको सूचना जनता तक पहुँचाने में जो वो कहना चाहते थे जिस तरह से कहना चाहते थे उसमें कभी विकत नहीं हुई यानि कि नरेंदर मोदी सरकार को अगर वो कहना चाहें जो वो कहना चाहते हैं या कमलनाथ सरकार को उनको जनतार तक अपनी बात पहुँचाने के लिए उनके पास बहुत सारे टूल हैं उनके पास बाकाईदा मंत्राले हैं जिसके जरीए वो अपनी बातें से पहुचा सकते हैं इसका मतलब यह हुआ कि साफ तोर पर जो बड़े बड़े टीवी नेटवर्क्स हैं और जो अफ़बार हैं उनको तो उनकी जरुवत तो नहीं है नर लोकतंत्र के हाशिये पर हैं सबसे कमजोर समुदाए जिनकी आवाज लोकतंत्र के नाम पर इस लोकतंत्र ने दबाई हैं खुचली है नसिए उनकी आवाज बलके उनकी अधिकार भी इनमें तमाम वो वर्ग हैं जिनको सामाजिक आर्थिक और राजनितिक रूप से भी जो कुचल वजर्षाल हम लेके रहे हैं जाए हो दलिध हो आदिवासी हो किसान हो मजदूर हो धार में क parlब संक्क्यक हो महिलाए हो और सबसे ज़्यादा हैं युवा हो scholarships सबसे जञादा जिस एक समुदाय को हाश्य पे फेक गया है उसमें इस देश का युवा मुझे बता निये हैं आप में से कितनों को इस बात का अंदाज़ा है कि युवाओं का जो इस लोग तंतर में जो एक स्थान hoNA चाहिए था उनका जो एक उनकी ताकत होनी चाहिए थी उसको पूरे तरीके से हाश्ये पर फेका गया है. तो ये तमाम लोग जो हैं, मैं ये समझती हूँ कि एक पत्रकार के नाते, मेरी जिम्मदारी ये है कि ये जो दबे, कुछले, वर्ग हैं, इनकी आवास को हम मुख्य धारा तक लेकर आएं. इनकी आवास को हम सेंटर स्पेश तक लेकर आएं. और इनकी आवास, इनके मुद्दे, इनकी समस्याएं सरकार के कानों तक पहुँचाएं और लोगों को अवगत कर आएं. ये पत्रकार के तौर पर मेरा काम है. मेरा काम नरेंदर मोदी जी का गुरगान नहीं है. आज सबसे ज़्यादा दुर्भागे की बात ये है, कि अपना असली कार, अपना असली पत्रकारिता का धर्म भूलकर 98 प्रतिशत मीडिया, अगर मैं exaggerate नहीं कर रहे हूँ, वो सरकार का भूपू बन गया है. सरकार का गुरगान कर रहा है. और दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र के लिए, इस देश के युवाओं के लिए, आप सब के लिए, जिनके आगे पूरा जीवन पड़ा हुआ है, पूरा कर्यार पड़ा हुआ है, इस से ज़्यादा दुर्भागे की बात नहीं हो सकती. और इसलिए मैंने शुरू किया था कि क्यों एक रवीश कुमार, क्यों एक अभिसार शर्मा, क्यों एक आर्फा खानम, क्यों एक बुने प्रसून बाच्पे, यकीन जानिये हम लोग बिल्कुल मिनिमम जर्लिजम कर रहे हैं. यही हम कर रहे थे, जब वो 19 साल से पत्रकारिता में हैं, तो 14 साल क्या कर रही थी आखिर? एक बार ज़र गूगल में नाम टाइप करके तो देखे, एक बार यूट्यूब में विडियोस तो देखे, क्या वो इसी तरह से सरकार की खबर ले रही थी, जैसा किसी भी पत्रकार को लेना चाहिए? क्या यूपिये के दस साल तमाम तरह की उनकी जो जन विरोधी नीतिया थी, या जन विरोधी राजनीती थी, क्या उसकी आलोचना, उसको अपने कारेकरम में जगा देना, या उसको सरकार को आईना दिखाने का काम, मैंने और मेरे जैसे ये जो तीन चार पत्रकार हैं, क्या इन्होंने किया या नहीं? अगर आप ये देखेंगे, जो लोग समझते हैं कि दोहजार चौधा से पहले भारत का कोई इतिहास ही नहीं था, ये 2014 से पहले भारत में पत्रकारिता का कोई इतिहास नहीं था सिर्फ वो ही लोग ये कह सकते हैं कि आर्फा खानम शेरवानी एंटी मोदी हैं एंटी हिंदू हैं और एंटी इंडिया हैं और सबसब बड़ी बात हैरानी की बात ये हैं कि ये तीनों एक बन गए हैं मोदी, हिंदू, भारत इस सब में कोई फर्ट नहीं है और फिर मेरे जैसे लोगों के लिए ये कहना और भी आसान हो जाता है क्योंकि एक अनपॉपिलर रिलिजिस आइडिन्टिटी से आयोगा आदमी उसके लिए तो आप एक जटके में कह सकते हैं तो यानि ये साफ तोर पर जिस तरह से हमने हाशे पर उन आवाजों को फेका है जिनको की लोगतंतर का काम यही था कि उन कमजोर आवाजों को हम सेंटर स्टेज में लेकर आएं उनको उनका असली हख दिलाएं क्योंकि लोकतंत्र का मतलब जैसे महात्मा गांधी ने कहा था कि जो last man, अंतिम व्यक्ति जो है, उस तक सरकार पहुंचे, देश के जो संसाधन है वो पहुंचे, वो ही लोकतंत्र है, लोकतंत्र का मतलब यह नहीं है कि पांच साल तक आपको तमाम तरह की misinformation और disinformation के जरीए किसे पेड दिया जाया और एक दिन जाके आप मतदान कर लें, यह लोकतंत्र नहीं है, लोकतंत्र हर रोज है, हर रोज जीते हैं हम इस लोकतंत्र को, जब जब एक व्यक्ति लिंच होता है, जब जब एक किसान आत्महत्या करता है, जब जब एक मजदूर को उसकी मजदूर रोता है असली लोगतंत्र का काम है इन तमाम समाजों को केंदर में लेकर आके उनको उनकी अधिकार दिलाना मैं बाखी लोगों की बात इसलिए नहीं कर रहे हूं क्योंकि वो तो पारंपरिक रूप से सत्ता पर संसाधनों पर हमारे सामाजिक विमर्श पर यानि कि आपे इन प्रभू वर्गों का हमेशा कब्जा रहा है तो इनको अधिकार दिलाना नहीं है बलकि लोगतंत्र का काम है इन दोनों को एक ऐसे मिडल पॉइंट पर ले आना एक ऐसे मद्धमार पर ले आना जहां जो गैर बराबरी है वो जितनी कम होगी लोगतंत्र उतना आगे ले वागे से सबसे ज़ादा मीडिया ने इस गेर बराबरी को और ज़्यादा एक बड़ी खाई बनाने का काम किया है सिर्फ और सिर्फ जो हमारे ये हाशिये के समुदाएं हैं जो marginalized communities हैं इनको demonize किया गया, इनको death बनाया गया, इनको इस तरह से पेश किया गया कि नए भारत के new India के निर्मार में सिर्फ यही लोग जो हैं वो रास्ते का रोड़ा बने हुए हैं तो ये तो बात रही objective of journalism और current state of journalism इतना दो तीन खतरे मैं देखती हूँ कि अगर इसको academically देखा जाए, पहली बात तो जो मीडिया की integrity है और जो मीडिया की स्वायत कता है, यानि जो मीडिया की independence है, ये पूरे तरीके से खतरे में हैं और इसी वज़ा से जो विश्वस्नियता ह आपी सोची की चार-पांच लोग सिर्फ ऐसे हैं, जिनकी बात पर लोग विश्वास करने को तयार हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग ये भी हैं, जो मैं देख रही थी आज फेसबुक पे कि यहां क्योंकि दो-तीन इस तरह के लोगों को मंच मिला है, कि बागाइदा एक तरह का जिहाद चड़ा होगा है, फेसबुक पोस्ट के जरिए, कम से कम ऐसी पचास पोस्टों में मुझे टैग किया गया है, कि तमाम जो हैं, वो राश्च चिवरोधी ताकते आके इस स्टेज पर मन्चासीन हो गई हैं, तो भी मैं देख रही थी पता नहीं, आपने से कि जाएं, और ये तमाम तरह के जो धार में कलब संख्यक हैं, और ये दर तादिवासी जो हैं, जो तमाम सरकारी खजाना जिन से खाली हो रहा है, अगर ये इनको सही अपनी जगा पहुचा दिया जाए, तो भारत विश्व गुरू बन जाएगा, बिना ये सोचे हुए, बिन फिफ्टीन ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी, पंधरा, यानि जिस पांच को हम दोजार पच्चेस में पाना चाहते हैं, दोजार पंधरा में वो पंधरा ट्रिलियन एकॉनमी हमारे उद देश्चे से तीन गुना वो पहले हासिल कर चुके हैं, तो अब कैसे विश्व गुरू बनाया जाएगा, ये मुझे पता नहीं है, एक बड़ा खत्रा जो आ रहा है, इंडिपेंडेंडेंस के पीछे उसमें जो बिजनस मॉडल है, उसका कॉलैप्स होना, आप ये देखिए कि आज हो ये गया है, कि नरेंदर मोदी जी और उनकी सरकार जो है, वो ये समझते हैं, कि जो देश के संसाधन है, जो टेक्सपेयर का पैसा है, दरवसल वो उनकी अपनी सम्पत्य है, वो जब ये चाहेंगे कि जो नियूसपेपर या जो टीवी चैनल, अगर उनके हिसाप से रेकॉर्टिंग नहीं कर रहा है, उनके हिसाप से कवरेज नहीं दे रहा है, तो वो जो government का पैसा मिलता है वो उसे देना बंद कर देंगे वो उसको पुरी तरीके से उन्होंने इस स्थिती मे ला दिया है कि या तो आप ये करिए या आप खत्म हो जाएंगे आपको government ads नहीं मिलेंगे अभी तीन major आफ़ारों को government ads मना कर दिये गए हैं दूसरी बड़ी बात अगर इस तरह भी आप नहीं माने तो क्या किया जाएगा आपके साथ आपको कानूनी और गैर कानूनी legal और extra legal measures के जरिए आपको सताया जाएगा परिशान किया जाएगा जैसे अभी सबसे बड़ी जो चुनौती आरही है सरका के सामने जोल किया जाए फिक निउस के नाम पर वो कानून टकलाने की कोशिश की थी यानि सरकार अभी बताएगी और सरकार के मंतरी ये बताएगे कि फिक निउस क्या होता है आपने देखा होगा डॉनल्ड टरंस आपको CNN को कहते हैं फिक निउस है वो New York Times को कहते हैं फिक निउस है यानि सरकार के खिलाफ जो भी खबर जाएगी वो फिक निउस कहलाएगी और इसको निर्धारिद करने का इसको चिन्हिद करने का काम भी सरकार का होगा कि फिक निउस क्या है यानि मैंने अभी कुछ भी बोला आपके सामने अभी मुझे कल को सरकार बोलेगी कि ये फिक निउस है बाद जेल जाएगे तो ये कोशिश तो वो कर रहे हैं लगतार लीगल तरीके से और एक्स्ट्रा लीगल तरीके से भी आपने देखा कि दोबायर पर साड़े ग्यारा हजार करोड के मुकदमे दर्ज हैं ये मैं आपके सामने जो छोटी मोटी पत्रकार खड़ी हुए हूँ मेरे ओपर 10 करोड का मुकदमा है तो मेरे ओपर मुकदमा ये शरी शरी रभी शंकर ने दर्ज के आई क्योंकि उनको वो interview person ने आया जो मैंने उनको दिया था उन्होंने मुझे interview दिया था और जिसके लिए मुझे इस साल का Reading Award भी मिला तो एक तरफ आपको सम्मान मिलते हैं और दूसरी तरफ आपके पर defamation cases होते हैं तो ये एक खटे मीठे तरीके से हम जैसे पत्रकारों का सफर च जानते हैं अभी प्रकाश पर प्रशांत कनौजिया उनको गरफतार किया गया इसके अलावा लोकल यूपी के चानल के तीन पत्रकार थे मुझे बदा नहीं अभी उजे बाहर आए ने आए को खबर उनकी मिली नहीं है उनको गरफतार किया गया मनिपुर में सिर्फ भाष् तो इस तरह के मेजर से डराना, धंकाना, दबाओ देना, दबाओ देना, दबाओ जैसे ओगनाईजेशन जो कि नॉट फॉर प्रॉफिट है, तो हम डोनर्स के आधार पर चलते हैं, आपके जैसे लोग हमारी मेरी दनखाद देते हैं, और उसके रावा कुछ बड़े डोनर्स को डोनेशन देते हैं, उनके खिलाफ सोशल मीडिया कैंपेंज चलाए जा रहे हैं, तो आप पुछे ये बताएए कि ये जो कैंपेंज हैं, क्या ये पत्रकारों के खिलाफ हैं, क्या ये उन न्यूज और्गनाईजेशन के खिलाफ हैं, ये आम लोगों के खिलाफ हैं, क्य कि ये पत्रकार ये सब क्यों कर रहे हैं कभी आपने सोचा कि इन पत्रकारों को क्या जाता है कि एक बार जाके सरकार के किसी मंत्री से मिल लेंगे उनको सलाम दूआ करेंगे और शामिल हो जाएंगे जिस तरह से बाहर बाकी मीडिया बाहर से दनेंद बोजी सरकार को समर्थन दे रही है हमें कितना फर्क लगता है एक दिन जाके उनके साथ वो वो पुल हम भी बना लेंगे लेकिन चुकि हम कमिटेड हैं पत्रकारता के लिए जिस चीज के लिए हमने तर्सम कहाई की 20 साल पहले मेरे जैसे लोगों ने कि आम जनता के लिए काम करूंगे आप सोचे कि ज जहां की ये भी बहुत अच्छा नहीं माना जाता था कि आप जो ही किसी अखबार में जाके नौकरी करेंगे उन्होंने का कि अखबार ही निकाल देंगे तो ऐसा नहीं है कि ये मेरे जैसे लोग जब पत्रकारता करना चाहते हैं और सब कुछ दाओ पर लगा कर जब कर रहे हैं तो वो आपके सवाल हैं जो हम पूछ रहे हैं जब हम जैसे लोगों पर दबाव होता है हमारे न्यूज और्गनाईजिशन्स पर दबाव होता है जब हम खत्रे में आते हैं हमारे न्यूज और्गनाईजिशन्स खत्रे में आते हैं तो आम जनिता के जो सवाल हैं उनके जो सरोकार हैं, उनके जो मुद्दे हैं, उनकी जो परेशानिया हैं, वो खत्रे में आती हैं जो हम कुछ पत्रकारों के जरीए आपको नजर आते हैं अगर हम पीछे हटेंगे, हम दबाओं में आएंगे, हम धंकी में आएंगे आपके सवाल जो हैं लड़ पाएंगे आपे बताईए और ये 4, 5, 6 इसलिए खत्रे में हैं क्योंकि इस जैसे 50 फत्रकार नहीं हैं एक गोरी लंकेश को इसलिए मरना पड़ता है क्योंकि हमारे पास 20 गोरी लंकेश नहीं है तो अलग तरीके से गोरी लंकेश खड़ी हो जाती है वो रोश्टी में आती है बाकी सा पंधेरा है उसको गोली मार देना उसको जेल में डाल देना आसान होता है क्योंकि एक गोरी लंकेश है मुझे बताईए अगर 100 गोरी लंकेश होती तो क्या गोरी लंकेश को मरना पड़ता हाँ या नहीं आज एक गोरी लंकेश इसलिए मानी जा रही है आज एक आर्फा खानम या अभिसार शर्मा को इसलिए फेस्बूक ट्विटर सोशल मीडिया पर रेप और डेफ और कौन-कौन सी थ्रेट्स इसलिए मिलती हैं क्योंकि ये चार-पांच आवाजे हैं सिर्फ जो लगता है कि ये लोग अगर खामोश हो जाएं तो सब कुछ ठीक हो लेकिन आप यकीन जाएंगे ये हमारा नहीं है इसमें हमारा नुपसान नहीं है इसमें सिर्फ आपका नुपसान है आम जनता को खड़े होना पड़ेगा आपको किस तरह की पत्रकारिता चाहिए ये आपको तैख करना पड़ेगा ठीक उसी तरीके से जैसे आफ वोट देक यह तेह करते हैं कि हमें कैसी सर्गार चाहिए ठीक उसी तरही किसे इन पत्रकारों के लिए और इस पत्रकारिता के लिए आपको खड़े होना पड़ेगा इसके अलावा दो तीन और महत्कुम चीजें जो जिस तरह से मीडिया का जो ट्रेंड्स हैं अगर उनको देखें इसे तो सबसे बड़ी बात जो आप पत्रकारिता के जो छात रह मैं उसे वो कहना चाहते हूं वो यह कि आपके सामने जो रोल मॉडल्स अभी नजर आ रहे हैं वो हैं आंकर्स आपको लगता है कि आंकरिंग का मतलब होता है पत्रकारिता आप यकिन जानिए ये भी जो पत्रकार जो फिलहाल मैं भी आंकर हूँ लेकिन मैंने अपनी जिल्देगी में जो सबसे ज्यादा सीखा है मैं जिस तरह की आंकर बन पाई आपके सामने या खड़े हो के मैं बात कर पा रही हूँ मेरा एक प्रस्पेक्टिव है कुछ मुझे जानकारी है वो सिर्फ मेरे रिपोर्टिंग असाइनमेंट्स के आधार पर है बंद कमरे में बंद स्टूडियो में ना आज तक कोई कुछ सीखा है ना कभी कोई कुछ सीखेगा और इसलिए सरकार के लिए बहुत आसान है कि आप पांच एंकर्स को खरीद लेजे और हर शा कोई मुकदमा होगा ना उन्हें कभी जेल जाना पड़ेगा ना उनके खिलाफ कोई सोचल मीडिया ट्रोलिंग होगी और धीरे धीरे मैं चुकि ती महीरे मैंने ट्रावल कि एस पूरे लेक्शन में खासकर जो हमारे गाउं देहाद के लोग हैं चोटे खजबों के लोग है इन लोगों पर इतना विश्वास करते हैं वो यह कहते हैं कि ऐसा कैसे संभव है कि दस स्टूडियों से 10 एंकर एक ही वक्ट पर सब नरेंदर मोदी जी की तारिफ करें ऐसा कैसा संभव है तो इसका मतलब इनकी बात में कोई सचा ही होगी वह बात सच है कि जिन लोगों के विकास सूचना कि वो रिसॉर्सिस नहीं हैं, वो संसाधन नहीं हैं, जिनको मौका नहीं मिला अपने मस्तिश के उतने विकास के लिए कि वो ये देख पाते कि ब्लैक इन वाइट के बीच में भी एक बहुत बड़ा ग्रेय एरिया होता है, वो मासूम लोग जिनका एक बहुत सेमित जिनकी दुनिया है, उनके लिए बहुत आसान है इन लोगों की नफरत भरी, दंगाई, पत्रकारिता पर यकीन कर लेना, बहुत सारे लोग इस पर यकीन कर रहे हैं, और 2019 का जो वोटिंग पैटरन है, हमें ये बताता है, कि किस तरह से इस पत्रकारिता पर लोगों न यकीन किया है, और उनकी बातों को उसी तरह से उस पर विश्वास करके उन्होंने अपने लिए राजनेतिक भविश्य चुना है, तो इसलिए बहुत जुरूरी है कि आप रिपोर्टिंग में जाएए, रिपोर्टर बनिये, क्योंकि अगर एक चैनल में 30 रिपोर्टर, 30 ख सबरे फिर भी ओने नजर आएंगी ना, इसलिए पांच एंकर्स को मैनेज करना बहुत आसान है, लेकिन 30 रिपोर्टर्स को उनकी ग्राउंड रिपोर्ट्स को मैनेज करना बहुत मुश्किल है, ये बड़े बड़े जो टीवी चैनल में नाम ही आपने लेना चाहती हो, उन कि नेटवर्क में जो काम कर रहे लोग हैं, उन्होंने मुझे बताया है, कि जरूर मीडिया पर पूरी सेंसरशिप है, जरूर बहुत कंट्रोल है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि अगर एक पत्रकार ये तै कर ले, ग्राउंड से बाकाइदा एडिटर को खबर दे रहा है, उसे जब रिपोर्टर एक चैनल से 30 रिपोर्ट आएंगी, कितनी डॉप होगी, तो इसी लिए उपीनियन की जगा वापस जो है, वो रिवाइव करा जाए, फिर से जीवन और जीवन दान दिया जाए रिपोर्टिंग को, यही एक अकिरा तरीखा हो सकता है पत्रकारता को बचा करने के लिए, तो एक बार देखती हूँ कि ट्विटर पे ट्रेंड क्या है, फेस्बुक पे लोग किस बारे में बात कर रहे हैं, गूगल पे कौनसी नियूज जो है वो जो चार्ट है उन्हें टॉप कर रहे हैं, लेकिन यह तमाम जो हमारे प्लाटफॉर्म्स हैं, इनको प्रिश्टर, असी फीसस ज्यादा, दक्शिन पंती जो ताकते हैं, उनका कब्जा है, चाहे उनके आईपी सेल्स के जरिए, या उनके आईडियो लॉग्स के जरिए, क्योंकि एक कमरे में अगर तीस लोग बैठ जाएं, और वो एक मुद्दे पर बीस बीस ट्वीट करें, ये बहुत आसान है कि इसको आप ट्रेंड करा लें, फर्क इतना है कि जो सत्ता के उस पार जो लोग बैठे हैं, ना उनके पास इतने रिसॉर्सेज हैं, ना उतना धन बल है उनके पास, और नहीं उतना मनोबल भी उतना उतना नहीं है उतनी उनके अंदर कन्विक्शन भी नहीं हैं, वरना कोई भी तीस लोग एक कमरे में बैठके किसी भी चिसको ट्रेंड करा सकते हैं, एक विमन्स ग्रूप का मैं हिस्सा हूँ वात्सप पे, और एक बार हम लोग ये एक्स्परिमेंट कर चुके हैं, और आप यकिन जालिए कि ट्रेंड हुआ दो अधाई गंट वो टॉप ट्रेंड में आ गया, इतना आफसान है ट्रेंड करना किसी भी बात को, तो सोशल मीडिया पर ट्रेंड क्या होता है, ये भी वोही लोग टैख र रहे हैं, सो मेंटिर्म अखबारों में क्या छपेगा, ये सोशल मीडिया से तैह हो रहा है, तो पूरा इस पूरे universe को आप समझने की कोशिश करिए कि आपके पास जो सूचना पहुंच रही है जिसको पहुंचाने के लिए सवियों मेहनत की गई वो सूचना कितने ट्रिस्टिक तरीके से पहुंच रही है यह जो सूचना आप तक नहीं पहुंचनी चाहिए पहले सूचना पहुंचाने के लिए महनत की गई अब वो सूचना जो आप तक पहुंचनी चाहिए वो नहीं पहुंचे इसके लिए कितनी महनत की जा रही है इसके लिए हर तरह का बन लगाया जा रहा है इसको डिफीट करना है यह बहुत मुश्किल है और मैं यह नहीं चाहती हूं कि इस बात को सुनके आप डर जाएं क्योंकि बात डराने वाली है, चेहरा भ्यावे है, मैं आपको यहां कोई भी सबसबाख नहीं दिखा सकती हूं क्योंकि तस्वीर उतनी हरी नहीं है अगर मैं आपको दिखाना भी चाहूं मुझे लगता है कि अभी वक्ती की स्वातंद्रता और जो इमांदार पत्रकारता और जो पत्रकार हैं उनके लिए ज्यादा खत्रे के दिन है 2014 से 2019 का खत्रा जो हमने देखा था उस से ज्यादा खतरनाख दौर में हम दाखिल हो चुके हैं तूसरी बड़ी बात जो कुशिश 2014 से 2019 के बीच की गई थी डिजितल मीडिया को कंट्रोल करने की ज्यादा से ज्यादा कोशिश की जाएंगे उन कोशिशों की एक साफ वज़ा है वो ये है कि जिस सोशल मीडिया के कंट्रोल की में बात कर रहे हैं कि वो कहीं न कहीं एक लेवल प्लेइंग फील्ड भी देता है जैसे टाइमस उस इंडिया जो छापता है वो भी लोग पढ़ते हैं लेकिन जो दवायर छापता है वो भी लोग पढ़ते हैं इसका मतलब कहीं न कहीं एक तरह से एक ख़बर का लोगतांत्रिकरंड हुआ है, डिमॉक्रिटाइजेशन हुआ है, एक छोटा सा ओगनाइजेशन और एक इतना बड़ा मीडिया जाइंट, उन दोनों की ख़बर आप तक पहुंच रही है और आप पढ़ सकते हैं, तो जो सब से ज्यादा असहमती की आवाजे आ रही हैं, वो डिजिटल मीडिया से आ रही है, इसलिए इसको कानूनी तरीके से डिजिटल मीडिया पर काबू पाने की कोशिशें की जाएंगे, तीसरी सबसे महतुपून बार जिसको दोजार चौदा से उननेस के बीच पी किया गया ले इन दोनों का बहाना बनाकर बुद्जीवियों, पत्रकारों, सामाजी कारेकरताओं, वकीलों, जज़ों, इन सब को निशाना बनाने की कोशिशें तेज होंगे, ये सब कुछ आता हुआ नजर आ रहा है, अगर उपर कोई है, तो मैं उससे प्रार्टने करूंगी कि ये सब ना हो, लेकिन अभी जिस तरह के हालात नजर आ रहे हैं, उससे लगता है कि ये तमाम तरह की जो ट्रेंड है, ये और ज्यादा इनको बल मिलेगा, अब इसका हल क्या है, इसका हल सिर्फ ये है कि पत्रकारता जो है, वो किसी हवा में या खला में जिन्दा नहीं रह सकती, ज अच्छे समाजिक कार्करता नहीं होगे, अच्छे नेता नहीं होगे, ये सारी जो इंस्ट्यूशन्स हैं, ये एक दुसरे को ऊज़ा देते हैं, खाली पांच पत्रकार मिलकर कुछ नहीं कर सकते, जब तक कि इन तमाम इंस्ट्यूशन्सस से हमें ऊर्जा नहीं, हमें बल न मिले और एक ऐसा माहौल तयार न हो जो कि इन बड़ी ताकतों की खिलाफ हो इसका मतलब क्या हुआ इसकी सिर्फ एक कुझी है वो कुझी है आम लोगों के हाथ किसके हाथ आपके हाथ आपके हाथ आपके और आपके हर भारत का नागरिक हर भारत का वोटर हर भारत का टेक्स क्योंकि नॉन टेक्सपेर जैसी कोई चीज नहीं होती है। हम डेक्सपेर करते हैं बाकी हमारे जो वो नागरिक वो इंडेक्सपेर करते हैं। तो टेक्सपेर हम सब हैं। अगर एक बीड़ी भी खरीगता है गाओं का एक मज़ूर उस पर भी टेक्सपेर करता है वो। तो इ जिसको हम डिजर्व करते हैं यानि हमें वो सुचना जो अब तक फुफ्ट मिल रही थी हमें उसकी कीमत अदा करने होगी वी हव तो बाई दे न्यूस देट वान फोर आफसेल्ट यह चोटे-चोटे जो प्लाटफॉर्म्स हैं इनके लिए समठ्थन दीजे आप उनको पैसा नहीं gelś Till hen मत दीजे कम से कम आपने के लिए सोचल मीडिया पे खड़े हुए 15 जो खबरे दिखाते यह हमें चाहिए यह हमारे फाइदे यह हमारे लिए कर रहे हैं ताकि हमारे जैसे लोगों को, हमारे जैसे न्यूज और्गनाइजेशन को ये ना लगी कि हमारा काम जाया हो गया। क्योंकि पिछले दो महीने में लगदार मुझे कई बार ये अहसास हुआ, मैं डिप्रेशन का भी शिकार हुई, कि वाकि ही मेरी पत्रकारता, क्या मैं कुछ कर भी पा रही हूँ, क्या वाकि जिस तरह से मेरे दोस्त, जो मेरे हमदर्द, जो कहते हैं कि सब कुछ छोड़के च information के लिए, जो आपको चाहिए, क्या आप लड़ने के लिए तयार हैं, हाँ या ना, सब तयार हैं, हाथ उठादीजे, पक्की बात है, चीदे, बहुत बहुत शुक्रियों, बहुत बहुत शुक्रियों, अगर आपकी कुछ सवाल हैं, जो आप मैं से पूछना चाहते हैं, तो मैं वालुंटेर्शन रोद करूँगी, जो माइक पास कर जें, क्तों कर दलें, हाँ सबखनीत महारा, सब्सक्रियों, जो त्थीन रोथीजे, यह वालुंग हुगए है, पच्छीजे सब्फेसाटोऌँ स्युक्रियों, श्रौले कर दूखनी लुजे है, क्तटिस कि अगर इंग और दिच्छी लख हत माम मेरा सवाल ये है कि भारत की में इस्ट्रिम मीडिया या दिल्ली की मीडिया को सब कुछ दिखता है क्या? पहली बातों मुझे इससे आपती है कि में इस्ट्रिम मीडिया क्या होता है? देखे जिसको हम में इस्ट्रिम मीडिया कहते हैं मैं भी गलती से कभी कभी कह देती हूँ उस पर ना दलितों की आवाज है, ना आदिवासियों की आवाज है, ना किसानों की है, ना मज़़ूरों की है, ना महिलाओं की है, ना बेरोज़गारों की है, ना युवाओं की है, ना अल्पसंख्यों की है ये भारत का बहुसंग की अक्वर्ग है अगर 80 फीसद, 90 फीसद जनता की आवाज उनके मुद्दे अगर इस so-called mainstream में नहीं है तो क्या 10 फीसद भारती भारत है, क्या वो ही मुख्य धारा है तो पहले तो सवाल उठा लेते हैं इसके ये बात सच है, इनको सब सुनाई देता है सिर्फ फर्थ इस बात का है कि इनके कानों में जो संगीत बज रहा है वो इतना तेज है कि हमारी आहें इने सुनाई नहीं देती है मैं जैसा अभी आप कह रहे ही थी अभी आप बूल रहे ही थी कि 2014 से 2019 तक का जो ये दौर रहा पत्रकारिता का पर उस पर सवाल रहे तो क्या अभी इसके पहले जो सरकारें रही होंगी तो क्या कभी उन्होंने भी पत्रकारों अप्रेद में कोशिश नहीं कियो बहुत अशा सवाल है और मैं ये कहना चाहती हूं कि जिस 2014 से 2019 की पत्रकारिता की मैं बात करी हूं अगर मैं इमर्जन्सी की समय में मैं पत्रकार होती उस समय अगर मैं पैदा हो गई होती तो जेल जाने वालों में मैं भी एक होती मैं ने जब पत्रकाईता मैं पहली बार इंडिमिशन लिया तो मुझे कहा गया कि तुम नर्क में जा रहे हो तो ये बात कहा तक सही है कि और पत्रकाईता का भविश आगे कहा तक है मैं आपका शो देखता हूँ आर्फा का इंडिया दवायर के जरिये ही मैं आपको जाना कि आप क्या है इसके बाद अभी जब आप हमारे आने वाले तिसके पहले आपके बारे हूं पड़ा लेकिन आपके शो के दोरान जो मैंने देखा कि हर किसी स्थिती में किसी भी मुद्दे को लेकर सरकार को नीचा दिखाने की कोशिफ मानता हूँ मैं कि मीडिया जो है समाज काइना है हमें समाज काइना बन कर आना है लेकिन जो सरकार के अच्छाया है उस इस्थिती में भी हम सरकार को क्यों बार-बार घेरते हैं ये नहीं है कि मैं आलोशना कर रहा हूँ, मैं और भी चैनल्स को देख रहा हूँ और मेरा जो भवीश है, need us Stream की media से हटकर ही काम करूँ, लेकिन फिर भी ये मुझे कहीं कहीं न कहीं सही नहीं लगता है कि जो सरकार के अच्छे काम भी उस पर भी सरकार को गेरा जाए अगर कोई अच्छी information जो आपके काम आए जैसे सरकार अगर कोई scholarship दे रही है या माना कोई ऐसी योजना है जो गनीब लोगों के काम आ सकती है उसके लिए मैं चाहते हूं कि मेरे जैसे पत्रकारों का या मेरे संस्थानों का स्थमान हो और मैं पहुंचाऊंगा एक सबसे बड हैं जो जन विरोधी नहीं बलकि प्रो पीपल जनलिजम कर रहे हैं जो आपके जैसे लोगों की आवाज उठा रहे हैं आंसरिबिरिटी माम रहे हैं अगर वो भी एक करने लगें तो मुझे अफसोस होगा ये जवाब का पहला पार्ट है दूसरा पार्ट ये है कि पत्रकार धर्म है समिधान की रक्षा करना जब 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 जो जो राजनितिक ताकतें समिधान को नुफसान पहुचाएंगी उसके खिलाफ काम करेंगी गयर लोकतंत्र लोकतंत्र विरोधी जन विरोधी समिधान विरोधी जो नीतियां होंगी और जो राजनिति होंगी वो जो भी प खता पहुंचा है जो शायद पिछले सतर साल के इतिहास में नहीं पहुँचा। जब पहुचा था, जब अमरजनसी का दौर था, जब नरेंद उद्रमूदी पिधा मीलती से इंडरा गांधी. बाचपा के सरकार हम नहीं था कॉंगर्स पाकी के उम्र है, हमें तो एक हजार साल पुराना इतिहास भी पढ़ना चाहिए, थोड़ा सा बस पीशे चले जाए चालिस साल पहले, एक बार इमर्जिंसी का इतिहास पढ़िए, आपको खुब समझना आ जाएगा नमस्ते मैं, मैं ये समझ रहा हूँ कि 90's के वाद जो लोग है, पोपुलेशन, गो लोग नहीं समझ पा रहे हैं कि जर्नलिजम पहले क्या था और अभी क्या है, आपका कहने का मतलब मैं समझ रहा हूँ, लेकिन मैंने कुछ इंटर्व्यू ऐसे देखे हैं, जैसे एक करन मैं खतम हो गया था, तीन मिनिट का था, और आपका देखा था, मैंने स्री स्री रभी शंकर वाला, उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, जब कुछन पूछने के बाद आंसर इस तरह से मिलते हैं, और हाली मैं भी, केंद्रिय मंत्री रभी शंकर जी ने भी उसी तरह क की है, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे पत्रिकारता में, ऐसा अगर होता है, तो किस तरह से पत्रिकारता को आगे ले जाएंगे, मुझे लगता है ये दो तिन पत्रिकारों ने जैसे हैंडल किया इस एंटिव्यों को वैसे हैंडल होना चाहिए, कोई रूल में आपके जगर पे होंगे तो कैसे खुद को वो जो आपने बताया 2% 2% में रखना है और निस्पच कैसे रहना है मतलब किसी भी ideology से हमारा influence ना हो तो इतने बड़ी career में हमें क्या क्या चुनोती आएंगे हमार ने कोई support system है उसके लिए मैं कुछ हरुसेंशीर है यह बहुत मुश्किल सवाल है क्योंकि मुझे ने लगता कि ऐसा कोई है जो हमने crack कर लिया है कि कैसे सुरक्षित पत्रकारिता कैसे की जाए सेफ जर्नलिजम मुझे लगता है कि आज के दौर में नहीं है मैं यहाँ खड़े हो के बोल रही हूँ मेरे मन में कहीं न कहीं मेरे subconscious में यह बात लगतार चल रही है कि मैंने रिंदर मोदीजी का नाम ले रही हूँ यहाँ कुछ लोग बैखे होंगे वो नाराज हो जाएंगे तो जो सुरक्षित पत्रकारिता है वो अब नहीं है यह बात सच है उसके बावजूद भी कि हमें एक दूसरे के लिए आना होगा एक दूसरे के साथ खड़ा होना होगा और तभी हम सुरक्षित रह सकते हैं भी प्रशान कनोजिया का मामला आपको मालूम होगा उनको 36 गंटे के अंदर बेल दिला दी गई पत्रकार आगया है वकील आगया है इसी तरहीं कर दो क्योंकि सरकार भी देखिए कहीं न कहीं हंग्रेजी में कहते हैं टेस्टिंग द वाटर्स वो भी देखते हैं एक बार ज़रा चावल निकालके कि देखते हैं कि ये पत्रकार कितना दब जाएंगे आप उतने ही दबेंगे जितना आप दबना चाहेंगे तो पत्रकारों को खेमे बाजी से बाज आकर हाला कि ये ये संभब नहीं है जो खेमे बन चुके हैं, वो बन चुके हैं, एक दूसरे के साथ हाके खड़ा होना होगा, तभी हम अपने को बज़ा पाएंगे, दूसरी मैतुकून बाद आपी कह रहे थे कि, कि आईजियालोजी या विचारधाराओं से परे, मैंने अपने भाशन में ये नहीं कहा कि मेरी क अपनी फात्र ऐत्या प्ट्रकारिता के नहीं दूसरी में में लेकिन विचाहँजार्धा शात्रा किस से आप क्या समझते ही, और क्या उस विचाहँगरा को या वो जो जो पुलिटिकल या एडियालोजिकल बाइस हैं, क्या आप उन्हें अपने पत्रकारिता के रास्ते मे ये एक वादा है जो हम अपनी पत्रकार्ता से करते हैं 1-0, 8-0, 5-7-6 थाइक ये अच्छावी आखाता को देखकर हमने सवार कोड़े कम दिये हैं मैं शुक्रियादा करना चाहूंगी मैम का उम्मीद करते हूं कि हमारे विधार्ती पत्रकार्ता के दाखने हैं अपने प्रोफेशनल जिंदगी में लाएंगे और खासकर जो लड़कियां जो महिलाएं इस चेतर में कदम लखना चाहती हैं उनको आपकी आवाज से ताकत मेलेगी